हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आपको पहले ही प्रवाइट करवा चुकी हूँ और अब मैं आपके लिए लेकर आई हूँ थर्मोडाइनमिक्स टू के नोट्स आपको इंपोर्टेंट है और जरूर करने है, so let's start in notes का analysis सबसे पहले है इसमें need of second law, then इसमें second law of thermodynamics को पुड़ा define किया हुआ है, explain किया हुआ है then ये कान नोट cycle है, ये previous year में आई हुई है, इसको आप अच्छे से करें क्योंकि आपके physics में भी है जिन लोगों के पास physics है, BSE में, तो उन में ये physics में भी है, thermodynamics के अंदर और ये आपके chemistry में भी आता है तो आपको एक ही जगे याद करना है और आपका दोनों topic clear हो जाता है ठीक है, ये कान नोट cycle यहाँ पर explain किया हुआ है, chemistry में थोड़ा short में है physics में आप इसे full पूरा explanation परते हैं इसकी यहाँ पर के वाद इसका work done हमें काम आता है then ये कान नोट theorem है, ये कान नोट theorem भी काफी important है ये भी आपके physics और chemistry दोनों में है मैं यहाँ पर ये BSC के chemistry के notes लेकर आई हूँ ये notes आपका पूरा syllabus cover up करता है thermodynamics 2 का इन notes के लाव आपको कुछ भी extra पढ़ने की जरुरत नहीं है जो आपके जितने भी previous year के questions है, सारे आपको इसमें मिल जाएंगे क्योंकि previous year के questions important होते हैं BSC में इसलिए वो सारे questions मैंने यहाँ पर डाले है इसके लाव आपका thermodynamics 2 में जो जो questions, जो topics हैं वो सारे notes में आपको cover हो जाएंगे इसलिए आप इन notes को खुद से पढ़के देखे इनकी language बहुत ही easy है आपको आसनी से समझ में आ जाएंगे Now next topic है हमारा application of Carnot theorem Application of Carnot theorem यहाँ पर यह फूरा इसका explanation है theory है Then entropy start हो जाती है यहाँ से यह derivation entropy as a function of state यहाँ पर यह fundamental equation है thermodynamics की यह निकाली हुई है तो इसे आप अच्छे से देख ले Then entropy as a function of temperature and volume इसका derivation आता है तो इसलिए आप इसे अच्छे से करें पूरे एक एक line में ने यहाँ पर अच्छे से derive की है कोई भी line direct नहीं लिखी है समझने में आपको कोई भी दिकत नहीं होगी Then next है entropy as a function of temperature and pressure वहाँ पर हमने पढ़ा था temperature and volume यहाँ पर है temperature and pressure तो इसका derivation भी simple है मैंने यहाँ पर पूरा इसको derive किया हुआ है short में बिलकुल ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए Then है triton's law यह triton's law एक number में आया हुआ है तो इसलिए चोटे marks का इसलिए इसको जादा मैंने explain नहीं किया है Then है closest inequality यह भी आपके previous year में आई हुई है इसे भी आप बिलकुल न छोड़े important topic है Then condition for thermal equilibrium यह भी आ चुकी है previous year के questions में मैंने previous year के सारे questions पढ़ने के बाद notes को बनाया है और इसका पूरा syllabus देखा है एक जी topic छूटने न पाए ताकि आप इन notes को ही पढ़के top कर सके BSC में जी हाँ यह notes एक topper के ही है entropy change in ideal guess यहाँ पर इसका entropy का derivation आता है exams में Then है entropy of a mixture of ideal guess इसका derivation भी आया हुआ है previous year के questions में यह यहाँ पर मैंने caution बताया है यह caution आ चुका है पहले Then है most most important nonsteheat theorem यह भी आपके physics और chemistry दोनों में आती है Then है entropy change in chemical reaction यह यहाँ पर इसका derivation है Then है physical significance of entropy इसमें कुछ theory है तो आप पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा Now next important topic आपका gips and halmolch function Gips and halmolch function इसका derivation आया हुआ है तो आप इसे पढ़िए derivation हाथ से solve जरूर कर ले एक बार क्योंकि जब तक आप हाथ से solve नहीं करेंगे तब तक यह आपके हाथ को याद नहीं होगा और आप exams में अटक सकते हैं इसलिए एक बार खुद से derivation जरूर निकाल ले Then next है इसमें fundamental equation of thermodynamics तो यहां पर यह इसका derivation है पूरा Now next है Gips harmology equation यह 2016 में आय हुई है यह देखिए यह derivation 2019 में आया हुआ है पूरे आपको अच्छे से एक एक caution देखना है एक एक derivation देखना है यह भी देखिए 2019 में आया हुआ है मैंने यहां पर इनके आगे लिख दिया है कि कौन सा caution किसी एर में आया हुआ है तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी आप इन notes को पढ़िए बस इन notes से बाहर एक भी caution नहीं जाने वाला BSC में So आपके इन notes पूरे होते हैं इन notes के अलावा BSC Chemistry के बाकी सारे notes आप मेरे चैनल की playlist पर जाएं वहां पर आपको सारे notes मिल जाएंगे with explanation सारे notes आप description box में PDF की link दी हुई है वहां से download करें खुद से पढ़ें और फिर भी अधी आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है समझने में तो आप comment box में comment कर सकते हैं मैं Hindi में भी notes को provide करवाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ लेकिर उसमें थोड़ा time लगेगा क्योंकि मैं एक English Medium student हूँ इसलिए मुझे Hindi Medium के notes बनाने में थोड़ा time लगेगा लेकिन वो भी मैं आप लोगों को provide करवाऊंगी बिलकुल अच्छे तरीके से कहीं से भी लाकर आप सभी को मैं Hindi Medium और English Medium सभी students को BSC के पूरे notes इस channel पर provide करवाऊंगी Thank you friends, bye bye, take care, have a good day